तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि chrome browser से अपने youtube channel par video kaise upload karein. अगर आप भी chrome browser से अपने youtube channel par video upload करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप किस तरह से chrome browser से अपने youtube channel par video को अपलोड कर सकते हो और किस तरह से आपको उसमें टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन और थंबनेल ऐड करना है और किस तरह से एंड स्क्रीन और आई बटन ऐड करना है और किस तरह से टैग ऐड करने हैं, तो ये सब मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। और अगर आप chrome browser से अपने youtube channel par video को अपलोड करते हो तो आपकी वीडियो के वायरल होने के चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और इसके अलावा अगर आप chrome browser से अपने youtube channel par video को अपलोड करते हो तो आपकी वीडियो पर येलो डॉलर आने के चांस भी बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं कि chrome browser से अपने youtube channel par video को upload kaise kare. तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले chrome browser में अपना youtube channel open कर लेना है। और chrome browser में youtube channel open करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा और आपको यहाँ पर सबसे ऊपर एरो टाइप का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। और इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा सिलेक्ट फाइल, आपको सिलेक्ट फाइल पे क्लिक कर देना है। और सिलेक्ट फाइल पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, तो आपको फाइल वाले ऑप्शन में जाना है। और इसमें जाने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और आपको यहाँ पर थ्री लाइन दिखाई देगी, तो आपको थ्री लाइन पे क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। और स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पर गैलरी वाला ऑप्शन दिखाई देगा। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर गैलरी वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, तो आपको गैलरी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरी गैलरी ओपन हो चुकी है। तो अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर एरो टाइप का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आपकी गैलरी में जितने भी फोल्डर होंगे तो वो सभी फोल्डर आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। तो आप जिस भी वीडियो को अपलोड करना चाहते हैं तो आपको देख लेना है कि वो वीडियो किस फोल्डर में है और आपको उस फोल्डर पे क्लिक कर देना है। और जिस वीडियो को आप अपने youtube channel पर अपलोड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ से उस वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं इस वीडियो को अपने youtube channel पर अपलोड करना चाहता हूँ तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। और इसके बाद आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपकी वीडियो youtube पर अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरी वीडियो youtube पर अपलोड होना स्टार्ट हो चुकी है। और इसके बाद आपको यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो यहाँ से आप अपनी youtube video में टाइटल ऐड कर सकते हो और यहाँ से डिस्क्रिप्शन ऐड कर सकते हो और यहाँ से आप थंबनेल ऐड कर सकते हो और यहाँ से आप अपनी वीडियो को किसी भी प्लेलिस्ट में ऐड कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर अपनी वीडियो में टाइटल और डिस्क्रिप्शन ऐड कर लेता हूँ। तो दोस्तों टाइटल और डिस्क्रिप्शन ऐड करने के बाद आपको यहाँ पर थंबनेल वाला ऑप्शन दिखाई देगा। तो आप यहाँ से अपनी youtube video में थंबनेल ऐड कर सकते हो। तो थंबनेल ऐड करने के लिए आपको अपलोड थंबनेल पे क्लिक कर देना है।
और इसके बाद आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। तो आप जिस भी थंबनेल को ऐड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ से उस थंबनेल को सिलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरी इस वीडियो में थंबनेल ऐड हो चुका है। तो इसके बाद आपको क्या करना है, आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई देंगे, येस मेड फॉर किड्स और नो मेड फॉर किड्स। तो आपको नो मेड फॉर किड्स पे क्लिक कर देना है और इसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा शो मोर, आपको शो मोर पे क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा पेड प्रमोशन। अगर आपने अपनी वीडियो में किसी प्रोडक्ट या फिर किसी एप्लीकेशन का प्रमोशन किया है तो आपको इसमें इस तरह से टिक लगा देना है। लेकिन अगर आपने अपनी वीडियो में किसी प्रोडक्ट या किसी एप्लीकेशन का प्रमोशन नहीं किया है तो आपको इसको अनटिक कर देना है। और इसके बाद आपको फिर से नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पर टैग वाला ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ से आप अपनी यूट्यूब वीडियो में टैग ऐड कर सकते हो। तो मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी यूट्यूब वीडियो में सर्चेबल टैग कैसे ऐड कर सकते हो। तो इसके लिए आपको गूगल पर जाना है और गूगल पर जाने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है रैपिड टैग। और इसके बाद आपको यहाँ पर रैपिड टैग नाम से एक वेबसाइट दिखाई देगी, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। तो आपकी वीडियो का जो भी टाइटल है तो वो टाइटल आपको यहाँ पर सर्च कर देना है। और इसके बाद आपको यहाँ पर अपने टाइटल से रिलेटेड काफ़ी सारे टैग दिखाई देंगे। तो आपको यहाँ से इन सभी को कॉपी कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ से इन सभी को कॉपी कर लेता हूँ। और इसके बाद आपको फिर से Chrome browser में जाना है और इसके बाद आपको यहाँ पर वो सभी टैग पेस्ट कर देने हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर वो सभी टैग पेस्ट कर देता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरी इस वीडियो में टैग ऐड हो चुके हैं। तो इसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो यहाँ से आपको अपनी वीडियो की लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेनी है और इसके बाद आपको यहाँ पर लाइसेंस वाला ऑप्शन दिखाई देगा। तो इसमें आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस और क्रिएटिव कॉमन एट्रीब्यूशन। तो यहाँ से आपको स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस पे क्लिक कर देना है। इससे क्या होगा कि जब कोई आपकी वीडियो को अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करेगा तो आप उसको कॉपीराइट स्ट्राइक दे सकते हो। तो इसके बाद आपको फिर से नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पर कैटेगरी वाला ऑप्शन दिखाई देगा। तो आपने जिस भी वीडियो को अपलोड किया है तो आपको यहाँ से उस वीडियो की कैटेगरी सिलेक्ट कर लेनी है और यहाँ से आप अपनी वीडियो के कमेंट को ऑन और ऑफ कर सकते हो। तो दोस्तों ये सब कंप्लीट करने के बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर नेक्स्ट वाला ऑप्शन दिखाई देगा, आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अगर आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज है तो आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। लेकिन अगर आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज नहीं है तो आपके सामने ये पेज ओपन नहीं होगा। तो यहाँ से आप अपनी वीडियो का मोनेटाइजेशन ऑन कर सकते हो। तो चलिए मैं यहाँ से अपनी वीडियो का मोनेटाइजेशन ऑन कर लेता हूँ।
और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और ये पेज भी आपके सामने तभी ओपन होगा जब आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा नॉन ऑफ दिस, आपको नॉन ऑफ दिस पे क्लिक कर देना है। इसका मतलब ये है कि आपने जो भी वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड की है तो उसमें आपने यूट्यूब की किसी भी कम्युनिटी गाइडलाइन का उल्लंघन नहीं किया है। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। और इसके बाद आपको यहाँ पर सबमिट रेटिंग वाला ऑप्शन दिखाई देगा, आपको सबमिट रेटिंग पे क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपको फिर से नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से आप अपनी YouTube वीडियो में आई बटन भी ऐड कर सकते हो और यहाँ से आप अपनी YouTube वीडियो में एंड स्क्रीन भी लगा सकते हो। तो एंड स्क्रीन लगाने के लिए आपको यहाँ पर एंड स्क्रीन के बगल में ऐड वाला ऑप्शन दिखाई देगा, आपको ऐड पे क्लिक कर देना है। और ऐड पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। तो आप यहाँ से अपनी YouTube वीडियो में एंड स्क्रीन लगा सकते हो। तो एंड स्क्रीन कैसे लगाना है, तो एंड स्क्रीन लगाने के लिए आपको यहाँ पर एलिमेंट वाला ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपको यहाँ पर वीडियो वाला ऑप्शन दिखाई देगा, आपको वीडियो में जाना है। वीडियो में जाने के बाद आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, आपको चूज स्पेसिफिक वीडियो पे क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आपने अपने यूट्यूब चैनल पर जितनी भी video upload की है तो वो सभी वीडियो आपको यहाँ पर दिखाई देगी। तो आप जिस भी वीडियो को एंड स्क्रीन में लगाना चाहते हैं तो आपको यहाँ से उस वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं यहाँ से ये वाली वीडियो सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये वीडियो एंड स्क्रीन में ऐड हो चुकी है। और इसके बाद आपको फिर से एलिमेंट वाले ऑप्शन में जाना है और फिर से वीडियो में जाना है और फिर से चूज़ स्पेसिफिक वीडियो पे क्लिक कर देना है और फिर से यहाँ से कोई भी वीडियो सिलेक्ट कर लेनी है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरी दूसरी वीडियो भी एंड स्क्रीन में लग चुकी है। और इसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है और सेव पे क्लिक करने के बाद आपने जो भी वीडियो एंड स्क्रीन में ऐड की है तो वो वीडियो आपकी वीडियो के एंड स्क्रीन में ऐड हो जाएगी। तो इसी तरह से आप यहाँ से अपनी यूट्यूब वीडियो में आई बटन भी ऐड कर सकते हो। तो आई बटन ऐड करने का प्रोसेस भी यही है। तो इसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर नेक्स्ट वाला ऑप्शन दिखाई देगा, आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। और अगर आपकी वीडियो में कोई कॉपीराइट होगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर दिखाई देगा। और इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, प्राइवेट, अनलिस्ट और पब्लिश। और अगर आप अभी अपनी वीडियो को यूट्यूब पर अपलोड करना चाहते हैं तो आपको पब्लिश पे क्लिक कर देना है। लेकिन अगर आप बाद में अपनी यूट्यूब वीडियो को यूट्यूब पर अपलोड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से प्राइवेट या अनलिस्ट सेलेक्ट कर सकते हो और बाद में आप कभी भी अपनी वीडियो को यूट्यूब पर अपलोड कर सकते हो। जैसे मैं अपनी वीडियो को बाद में यूट्यूब पर अपलोड करना चाहता हूँ तो मैं इसको अनलिस्ट पर ही रहने देता हूँ।
और इसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे क्लिक करने के बाद अगर आपने यहाँ से अपनी यूट्यूब वीडियो को पब्लिश किया है तो आपकी वीडियो youtube पर अपलोड हो जाएगी। तो दोस्तों आप भी इसी तरह से chrome browser से अपनी वीडियो को youtube पर अपलोड कर सकते हो। तो इस वीडियो में मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बता दिया है कि आपको किस तरह से chrome browser से अपने youtube channel पर वीडियो को अपलोड करना है, किस तरह से टाइटल टैग और डिस्क्रिप्शन ऐड करना है और किस तरह से थंबनेल ऐड करना है और किस तरह से एंड स्क्रीन और आई बटन ऐड करना है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।